ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सुधा नमस्तुते। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा, सारी बात हम आपको बताएंगे। आज का महामंत्र क्या है ये भी बताऊंगा, और महामंत्र का जप कैसे करेंगे, जप करने से आपको क्या लाभ होगा। बारह राशियों के भी बारे में विस्तार से बताएंगे कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, कौन विदेश जाएगा, कौन इंजीनियर बनेगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन चिकित्सक बनेगा, कौन ने राजनीति में जाएगा, किसको व्यापार से लाभ मिलेगा, आपका आज का दिन कैसा रहेगा, सारी बात बताऊंगा। किस रंग के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपकी महान उन्नति होगी, आपको सावधानी क्या बरतनी, उपाय क्या करना है। आप इसके बाद गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा और दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 10 मई 2024, दिन है शुक्रवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे आपके पाँच बज के तैंतीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के दो मिनट पर। चंद्रमा रहेगा वृष राशि में, रोहिणी नक्षत्र है, शुक्ल पक्ष है, अतिगंड योग है। आज का जो शुभ मुहूर्त है ग्यारह पचास से लेकर के बारह बज के चौवालीस मिनट तक रहेगा। राहु काल है सुबह दस बज के छत्तीस मिनट से लेकर बारह बज के सत्रह मिनट रहेगा। पश्चिम दिशा का दिशा शूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमा mesh rashi में, जो mesh rashi वाले जातक हैं, आज अपने विजन को, लक्ष्य को प्राप्त करिए। आलस में समय बर्बाद मत करिए, समय बहुत अच्छा है, समय का सदुपयोग करिए। और राहु काल में किसी भी नए कार्य की शुरुआत न करें। यदि आप कोई नया कार्य करना चाहते हैं, घर बनवाना चाहते हैं, घर खरीदना चाहते हैं, प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, तो आज शुभ मुहूर्त में ही कार्य की शुरुआत करें और कोशिश करें कि राहु काल में कोई कार्य न करें। यदि आज आप यात्रा करना चाहते हैं तो खास तौर से दिशाशूल में यात्रा नहीं की जाती, लेकिन अगर यात्रा छोटी दूरी की है तो माता पिता का चरण स्पर्श करिए, हल्दी दही का आप तिलक लगाइए और यात्रा के लिए निकल जाइए, अच्छा रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम श्रीम क्लीम महालक्ष्मी महालक्ष्मी ए ए स्वर सौभाग्य देहि में स्वाहा। यह जो महामंत्र है यह जगत के अधिष्ठात्री देवी जगत माता लक्ष्मी जी का है। माता लक्ष्मी जी की पूजा करने से व्यक्ति के सुख में वृद्धि होती है, ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है, धन धान में वृद्धि होती है और व्यक्ति का चतुर्थिक प्रगति होता है। माता लक्ष्मी की कृपा से आपकी सभी प्रकार की परेशानियां दूर होती हैं। यदि आपकी कुंडली में धन की स्थिति कमजोर है, धन का योग नहीं है, अगर आप इस मंत्र का जप करते हैं तो आपकी माली हालत अच्छी होगी।